है। Two cubes each of volume 64 centimetre cube are join end to end. Find the surface area of the resulting cuboid. यहाँ पर कहा जा रहा है कि हमारे पास दो क्यूब हैं और इन दोनों ही क्यूब की जो वॉल्यूम है हमारी 64 सेंटीमीटर ईच है, यानी कि पहले वाले की भी 64 सेंटीमीटर क्यूब वॉल्यूम है और दूसरे वाले की भी 64 सेंटीमीटर क्यूब वॉल्यूम है। अब कहा जा रहा है कि इन दोनों ही क्यूब को अगर ज्वाइन कर दिया जाए तो ये ज्वाइन होने के बाद हमारा इस तरह से बन जाएगा, यानी कि ये क्या हो जाएगा, हमारा क्यूबॉइड बन जाएगा। तो हमें यहाँ पर इस क्यूबॉइड का सरफेस एरिया फाइंड करना है। तो सबसे पहली बात हमें यहाँ पर क्या ध्यान रखनी है कि हमें यहाँ पर क्यूब की वॉल्यूम गिवन है पर साइड गिवन नहीं है। तो सबसे पहले हम फाइंड करेंगे क्यूब की साइड्स को किसके थ्रू, क्यूब की वॉल्यूम के थ्रू। तो यहाँ पर हमें volume of cube 64 centimetre cube given है। तो अब हमें यहाँ पर इस क्यूब की साइड को फाइंड करना है। तो क्यूब की साइड का फार्मूला क्या होता है हमारा ए क्यूब, और 64 हमारा किसका क्यूब होता है, 4 का, यानी कि ये हो गया हमारा 4 का क्यूब। अब यहाँ पर हमारा क्यूब से क्यूब कैंसिल हो गया, तो इसकी ए साइड क्या निकली, यानी कि साइड 4 सेंटीमीटर, यानी कि इस क्यूब की लेंथ, ब्रेथ और हाइट तीनों ही क्या है हमारी 4। तो यहाँ पर हमारे दोनों ही क्यूब की लेंथ, ब्रेथ और हाइट क्या है यहाँ पर हमारी 4 सेंटीमीटर। अब क्या कहा गया था कि क्वेश्चन में इन दोनों ही क्यूब्स को एक दूसरे से अगर ज्वाइन कर दिया जाए तो कुछ इस तरह की हमारी शेप बनेगी। तो जिसकी लेंथ, ब्रेथ और हाइट तीनों ही अलग-अलग होती हैं वो हमारा क्यूबॉइड होता है। तो यहाँ पर क्यूबॉइड की लेंथ क्या होगी, पहले इस एक क्यूब की लेंथ है यहाँ पर हमारी 4 और दूसरे वाले क्यूब की लेंथ है यहाँ पर हमारी 4। तो ऑल ओवर लेंथ कितनी हो गई इस क्यूबॉइड की हमारी 8, और हाइट क्या रहेगी यहाँ पर हमारी 4, और ब्रेथ भी होगी यहाँ पर हमारी 4 सेंटीमीटर। तो अब हमें यहाँ पर क्या फाइंड करना है, सरफेस एरिया ऑफ क्यूबॉइड। तो हम लिखेंगे डायमेंशन ऑफ क्यूबॉइड। लेंथ अभी मैंने बताई थी कि दो क्यूब को प्लस करने पर क्यूबॉइड की लेंथ आई 8 सेंटीमीटर, ब्रेथ हुई 4 सेंटीमीटर और हाइट भी रही हमारी 4 सेंटीमीटर। तो अब हम लिखेंगे surface area of cuboid. Surface area of cuboid का हमारा फार्मूला क्या होता है, 2 ब्रैकेट में L B plus B H plus H L. तो हम यहाँ पर अपनी वैल्यूज़ को पुट करते हैं, 2 एज इट इज़, लेंथ क्या है 8। अब जब हमारे बीच में कोई भी साइन नहीं है इसका मतलब इंटू का होता है, तो एल के बाद इंटू का साइन लगाएंगे। ब्रेथ क्या है यहाँ पर हमारी 4, ब्रेथ है यहाँ पर अगेन हमारी 4, इंटू का साइन, हाइट है यहाँ पर हमारी 4 प्लस फिर हाइट है हमारी 4 और लेंथ है यहाँ पर हमारी 8। अब हम इन सबको पहले मल्टीप्लाई करेंगे, एट फोर ज़ा थर्टी टू, फोर फोर ज़ा सिक्सटीन एंड फोर एट ज़ा थर्टी टू। अब इन सभी वैल्यूज़ को हम अपना प्लस करेंगे, ब्रैकेट का मतलब होता है हमारा इंटू, प्लस होकर आएगा हमारा तो प्लस होकर आया हमारा 80। अब 2 को 80 से अगर हम अपना मल्टीप्लाई करेंगे तो टू एट ज़ा सिक्सटीन और ज़ीरो सेंटीमीटर स्क्वायर। बात की जा रही थी एरिया की, तो एरिया के लिए हमेशा हम सेंटीमीटर के अंदर स्क्वायर लिखते हैं। तो ये आ गया हमारा क्यूबॉइड का सरफेस एरिया। सरफेस एरिया का मतलब ही हमारा क्या होता है, टोटल सरफेस एरिया। इसलिए मैंने यहाँ पर टोटल सरफेस एरिया वाला ही फार्मूला लिखा था। तो यहाँ पर हमारा क्वेश्चन नंबर फर्स्ट होता है कंप्लीट। अगर आपको ये क्वेश्चन अच्छे से।